जय हिंद। आज की वीडियो को रिकॉर्ड करने का मेरा objective cost and management accounting अभी जो july 2021 में पेपर हुआ, आइए उसका इवैल्यूएशन करते हैं। अच्छा, इस इवैल्यूएशन प्रोसीजर की शुरुआत मैं बड़े इंटरेस्टिंग एस्पेक्ट से करना चाहूंगा। मैं क्या ऑब्जर्व कर रहा हूं कि इंस्टीट्यूट अपने पैटर्न को लगातार बदल रहा है। जब से नया सिलेबस बना तब से ये जो cost management accounting का 100 मार्क्स का पेपर है, इसमें स्टूडेंट को हमेशा 100 आउट ऑफ 100 प्रैक्टिकल के पोर्शन को कवर करने की पॉसिबिलिटी दिखी और बहुत सारे स्टूडेंट ने इसमें 100 में से 100 मार्क्स स्कोर भी करे। पर पिछले तीन अटेम्प्ट्स को अगर मैं इवेलुएट करूं तो जो इंटरेस्टिंग एस्पेक्ट मेरे सामने आया है मैं आपके साथ शेयर करता हूं। मैं शुरुआत करता हूं नवंबर 2020 में जो exam हुआ था, इंस्टीट्यूट ने अपने पैटर्न को कैसे बदला। क्या होता था कि हमारे पेपर में थ्योरी पूछी जरूर जाती है, पर थ्योरी को ज्यादातर स्टूडेंट चॉइस में छोड़ देते थे, एक क्वेश्चन की चॉइस रहती थी और थ्योरी को स्टूडेंट सिर्फ तभी अटेम्प्ट करता था अगर प्रैक्टिकल क्वेश्चन में उसको परेशानी हो तो। तो मैं भी ये जो इवैल्यूएशन प्रोसीजर आपको बता रहा हूं, इसमें उस थ्योरी के एस्पेक्ट को जरा मैं ठीक ढंग से एनालाइज करना चाहता हूं। तो नवंबर 2020 में क्या हुआ कि इंस्टीट्यूट ने जो पेपर पूछा उसमें जो थ्योरी वाला चॉइस का क्वेश्चन था उसको पहले जरा परे कर दीजिए, उसको अलग कर दीजिए। तो जो 100 मार्क्स का पेपर स्टूडेंट को अटेम्प्ट करना था, वो जो पेपर था उसमें भी स्टूडेंट को थ्योरी कंपलसरली अटेम्प्ट करनी ही थी। दो क्वेश्चन चार चार नंबर के थे कि जो अनअवॉइडेबल थे, स्टूडेंट नहीं छोड़ सकता था। तो स्टूडेंट नवंबर 2020 के exam में प्रैक्टिकल 92 मार्क्स तक का ही अटेम्प्ट कर सकता था। और वो जो पेपर पूछा गया उसका पैटर्न नोट करिएगा। नवंबर 2020 में चार क्वेश्चन पूछे गए थे पांच पांच नंबर के, और दो क्वेश्चन पहली बार ऐसा हुआ कि आपके exam में छह छह नंबर के क्वेश्चन भी आए। दो क्वेश्चन पूछे गए छह छह नंबर के भी, और अलग से फिर जो दस दस नंबर के बड़े प्रैक्टिकल क्वेश्चन रहे वो छह क्वेश्चन अलग से पूछे गए। तो जब नवंबर 2020 में exam हुआ तो हमको ऐसा लगा कि इंस्टीट्यूट अब अपने इस पैटर्न को फॉलो करेगा कि थ्योरी आठ नंबर की अब आने वाले एग्जाम्स में स्टूडेंट को अटेम्प्ट करनी पड़ेगी, वो चॉइस वाला क्वेश्चन अगर अलग से छोड़ भी दिया जाए तो। लेकिन फिर जब ऑप्ट आउट स्टूडेंट्स के लिए जनवरी 2021 का exam हुआ तो इंस्टीट्यूट ने फिर अपने पैटर्न को बदला। इस बार जो पैटर्न बदला वो क्या था कि जी थ्योरी कह, ये कह दिया गया अब आपको थ्योरी बिल्कुल भी अटेम्प्ट नहीं करनी।
चॉइस में ही सारी की सारी थ्योरी कवर हो गई। स्टूडेंट को यह पूरा का पूरा ऑप्शन दिया गया, 100 आउट ऑफ 100 प्रैक्टिकल अटेम्प्ट करिए। और वो जो exam का पैटर्न था वो क्या था, उसमें 4 क्वेश्चन पूछे गए 5-5 नंबर के और 8 क्वेश्चन थे 10-10 नंबर के। हमको लगा इंस्टीट्यूट फिर अपने पुराने पैटर्न पर चला गया, लेकिन अभी july 2021 में जो exam हुआ, इंस्टीट्यूट ने फिर अपने पैटर्न को बदला है। ऐसा नहीं कि इस बार थ्योरी आपके exam में नहीं, थ्योरी को अभी भी, थ्योरी के क्वेश्चन को अभी भी उस चॉइस में ही कवर किया गया। जो 100 मार्क्स का पेपर है, जो कंपलसरली आपको अटेम्प्ट करना ही पड़ेगा, उसमें 100 आउट ऑफ 100 प्रैक्टिकल पेपर का अटेम्प्ट तो हुआ ही है, लेकिन इस बार इंस्टीट्यूट ने क्या करा है कि आपसे 8 क्वेश्चन पूछे हैं 5-5 नंबर के और 6 क्वेश्चन पूछे हैं 10-10 नंबर के। तो ये जो चेंज इन पैटर्न है, जैसे इस बार 8 और 6 टोटल 14, 14 प्रैक्टिकल क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने पड़ेंगे। तो स्टूडेंट अब ये सोच ले कि अगर उसे पूरा प्रैक्टिकल पेपर अटेम्प्ट करना भी है तो 14 क्वेश्चंस अब आपको अपने आंसर देने की स्पीड का बहुत बारीकी से ध्यान रखना पड़ेगा। अब मैं आपको यह बताता हूं कि इस बार जो पेपर पूछा गया उसमें कौन-कौन से चैप्टर पर हमारा मेन कंसर्न था। यस, july 2021 cost and management accounting का पेपर जिस तरीके से पूछा गया उसमें कौन से चैप्टर को कितनी वेटेज मिली। जो पहला कंपलसरी प्रैक्टिकल क्वेश्चन रहा, इसमें ए बी सी डी 4 पार्ट रहे, हर एक पार्ट में से 5-5 नंबर का क्वेश्चन था। पहला पार्ट material cost के चैप्टर से, दूसरा ओवरहेड्स, फिर BATCH COSTING और फिर मार्जिनल COSTING. 5 नंबर के हमेशा छोटे प्रैक्टिकल क्वेश्चन रहे हैं और इनका आंसर देने में भी ज्यादा टाइम नहीं लगता। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 2 में cost शीट का एक कॉम्प्रिहेंसिव क्वेश्चन आपके exam में आया। बी पार्ट में एक जॉइंट प्रोडक्ट्स का सिर्फ 5 नंबर का क्वेश्चन रहा। Normally joint and by products में से जब क्वेश्चन आता है तो 10 नंबर की रेंज में रहता है, पर इस बार यह क्वेश्चन सिर्फ 5 नंबर का था। फिर एक लेबर टर्नओवर रेट से रिलेटेड क्वेश्चन 5 नंबर का पूछा गया क्वेश्चन नंबर 2 में। क्वेश्चन नंबर 2 के बाद जो क्वेश्चन नंबर 3 रहा, रिकॉन्सिलिएशन। रिकॉन्सिलिएशन हमेशा स्टूडेंट का सबसे बढ़िया क्वेश्चन रहा, बहुत मजा आता है रिकॉन्सिलिएशन के क्वेश्चन का आंसर देने में, और यह भी बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन रहा, लेकिन क्वेश्चन रहा 10 नंबर का। एक्टिविटी बेस्ड COSTING का एक कॉम्प्रिहेंसिव क्वेश्चन इस बार पूछा गया 10 नंबर का। क्वेश्चन नंबर 4 में पहले प्रोसेस COSTING का कॉम्प्रिहेंसिव क्वेश्चन 10 नंबर का था, उसके बाद सर्विस COSTING 5 नंबर और कॉन्ट्रैक्ट COSTING भी 5 नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास रहा क्वेश्चन नंबर 5।
जिसमें स्टैंडर्ड costing और बजटरी कंट्रोल दोनों के एक एक कॉम्प्रिहेंसिव क्वेश्चन पूछे गए 10-10 नंबर के। और लास्ट में क्वेश्चन नंबर 6, जो मैं जानता हूं ज्यादातर स्टूडेंट ने इस थ्योरी के क्वेश्चन को छोड़ दिया होगा चॉइस में। अच्छा, अब हम क्या करने वाले हैं? पेपर का इवैल्यूएशन। अभी तक पेपर के इवैल्यूएशन के लिए जो मैं वीडियोस बनाता था उसमें एक प्रॉब्लम ये होती थी कि वीडियो को बनाने में कोई लगभग डेढ़ दो घंटे का टाइम लग जाता था। इसलिए हमने इस बार अपने इस वीडियो बनाने के पैटर्न को चेंज किया। अब हम एक नहीं बड़ी सारी वीडियोस बनाएंगे और हम क्या करेंगे कि हर वीडियो में सिर्फ एक या दो चैप्टर को पिक करेंगे और हम अगली वीडियो एक दिन के बाद, एक और वीडियो एक और दिन के बाद। अब मैं क्या करूंगा कि आने वाले 7-8 दिन में चैप्टर वाइज वीडियोस बनाऊंगा कि इस बार के exam में इस चैप्टर में से ये क्वेश्चन रहा और उसका ये सजेस्टेड सॉल्यूशन बनता। अब आज की वीडियो में मैं क्या करने वाला हूं, material cost का चैप्टर और BATCH COSTING, इसमें से जो आपके exam में क्वेश्चन पूछा गया है अब हम उसके बारे में बात करते हैं। इस पेपर की शुरुआत question number 1 A part material cost का चैप्टर पूछा गया 5 नंबर का, और यह क्वेश्चन था एबीसी एनालिसिस। एबीसी एनालिसिस आपको ध्यान है ना, category A, category B, category C. Inventory में जो हमारी इन्वेस्टमेंट हुई पड़ी है उसमें जो मोस्ट वैल्यूएबल इन्वेस्टमेंट है उस इन्वेंट्री को जो रिप्रेजेंट करता है वो कैटेगरी ए में चला जाता है। खैर चलिए आइए जरा आराम से क्वेश्चन पढ़ते हैं। MM Limited has provided following information about the items in its inventory. Question कहता है देखिए हमने जितनी इन्वेंट्रीज हैं उनको कोड नंबर दे रखे हैं 101 से लेकर 106 तक, तो आपके पास 6 तरीके की इन्वेंट्रीज हैं। अच्छा, हर तरीके के कोड नंबर की इन्वेंट्री की क्वांटिटी या फिर यूनिट्स कितनी है ये इंफॉर्मेशन आपको बताई गई, और पर यूनिट cost हर कोड नंबर की इन्वेंट्री की कितनी है ये इंफॉर्मेशन भी आपको बताई गई। क्वांटिटी की इंफॉर्मेशन गिवन है और per unit cost. Very good. अब क्वेश्चन आगे बढ़ा और एक बड़ा इंटरेस्टिंग एस्पेक्ट आपको बताया गया, ध्यान से देखिएगा। MM Limited has adopted the policy of classifying the items constituting 15% or above of total inventory cost as a category. ओहो, इसका मतलब ये हो गया कि कोई भी ऐसी इन्वेंट्री जिसमें आपकी जो इन्वेस्टमेंट है वो 15%, 15% या उससे ज्यादा हो जाए तो management उसको कैटेगरी ए इन्वेस्टमेंट की कैटेगरी में काउंट करना चाहेगा। क्वेश्चन आपको क्लियर कट बता रहा है कि हम कैटेगरी ए किसको मानते हैं, कि जो भी आपकी टोटल इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट है उसके कंपैरिजन में आपके पास जो भी कोड की इन्वेंट्री की इन्वेस्टमेंट का प्रोपोर्शन अगर 15% या उसको एक्सीड करता है तो वो अपने आप को कैटेगरी ए में कवर्ड माने। उसके बाद आइटम्स कॉन्स्टिट्यूटिंग 6% और less of total inventory cost as C category. और सी कैटेगरी में कौन कवर होंगे? वेल, जिनका टोटल इन्वेंट्री cost के कंपैरिजन में जो इन्वेस्टमेंट हुआ पड़ा है वो 6% है या उससे कम है। पर आप कहेंगे सर बीच की रेंज तो आप भूल ही गए। कैटेगरी ए को आप क्या कहते हैं कि जिसमें इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट 15% या उससे ज्यादा है। कैटेगरी सी आप किसको कहते हैं? जिसमें इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट का प्रोपोर्शन 6% या उससे कम है। ए में 15% और मोर और सी में 6% और लेस। जो इन बिटवीन रेंज है इसके बारे में वो कहते हैं कि उसको आप बी कैटेगरी में कंसीडर करिए। Very good. अब आप हमसे क्या चाहते हैं? हम आपसे दो स्टेटमेंट्स बनवाएंगे। पहली स्टेटमेंट का ऑब्जेक्टिव है rank the items on the basis of percentage of total inventory cost, और दूसरी स्टेटमेंट का ऑब्जेक्टिव क्या है? Classify the items into A, B and C categories as per ABC analysis of inventory control adopted by the company. आप याद करिए इसी से मिलता जुलता एक क्वेश्चन हम ऑलरेडी क्लास में कवर कर चुके हैं। अच्छा, इस क्वेश्चन का आंसर किस पैटर्न पर आगे बढ़ना चाहिए? मेरी तरफ से सजेस्टेड सॉल्यूशन क्या है? वेल, मैं आपका ध्यान सजेस्टेड सॉल्यूशन पे लाना चाहूंगा। इसका आंसर कैसे दिया जाना चाहिए? जो पहली स्टेटमेंट है उसमें आपको यह बताना है कि कौन से कोड में आपकी इन्वेस्टमेंट कितनी है और आपको ए कैटेगरी में जाना है या बी में जाना है और आपकी रैंक्स क्या है। तो इसका आंसर देने का सिस्टम क्या है? पहले ऑफकोर्स आपको जितने कोड्स हैं उनके नाम लिखने चाहिए, ये क्वेश्चन में गिवन है। यूनिट्स की इंफॉर्मेशन क्वेश्चन में गिवन है और पर यूनिट cost आप देख सकते हैं यहां तक की इंफॉर्मेशन क्वेश्चन में गिवन है। हमने एज it is question में से पिक कर लिया। जो कैलकुलेशन हमने करी वो कौन सी? हमने कहा टोटल इन्वेंट्री cost. ये टोटल इन्वेंट्री cost कैसे पता चला? वेरी सिंपल, हमने यूनिट्स को पर यूनिट cost से मल्टीप्लाई करा। जैसे code number 101, 25 units per unit rupees 50, hence total inventory cost 1250।
तो टोटल इन्वेंट्री cost को कैलकुलेट करने का बड़ा सिंपल सा पैरामीटर रहा, units multiplied with per unit cost. जब हमने हर एक का इंडिविजुअल टोटल इन्वेंट्री cost पता चला तो आखिर में इसका टोटल आ गया 7500। फिर हमको इसका परसेंटेज जानना था, क्योंकि जब तक परसेंटेज नहीं जानेंगे तब तक एबीसी के क्लासिफिकेशन की बात तय नहीं होगी। और ये परसेंटेज हमने कैसे पता किया? अरे बहुत सिंपल, जैसे कोड नंबर 101 वो कहता है कि हमारी इन्वेंट्री cost है 1250, हमने का टोटल है 7500। Very simple, 1250 divided by 7500, this is 16.67 percentage. Similarly, in case of code number 102, well this is 300 divided by 7500, this is 4 percentage. हमको ये पता चल गया कि हर तरीके का जो कोड है उसमें जो टोटल इन्वेंट्री cost है वो असल में कितने परसेंटेज को रिप्रेजेंट करता। बस यहीं से एबीसी क्लासिफिकेशन का पैरामीटर डिसाइड हुआ। management ने पॉलिसी बनाई कि जिस भी कोड की इन्वेस्टमेंट 15% या उससे ज्यादा होगी वो अपने आप को कैटेगरी ए में माने। जो कोड नंबर 101 है उसका इन्वेस्टमेंट 16.67 है, यानी 15% या उससे ज्यादा की कैटेगरी में, तो मैंने इसको ए में काउंट किया। जो कोड नंबर 103 है 53.33 परसेंटेज, ये कैटेगरी ए में गया। सिमिलरली कैटेगरी बी में कौन गए? जैसे मैं आपको बताना चाहूंगा, कोड नंबर 106, इसके पास 12 परसेंटेज था, हमने इसको बी में कंसीडर किया। कोड नंबर 104, इसका 8 परसेंटेज था, हमने इसको बी में कवर किया। और कोड नंबर 105 और कोड नंबर 102, अगर आप ध्यान से देखें, इसमें जो इन्वेंट्री cost का इनका प्रोपोर्शन है वो या 6% है या 4% है, इसलिए वो चले गए कैटेगरी सी में। और साथ में रैंक्स भी डिसाइड हो गए, जिसमें सबसे ज्यादा इन्वेस्टमेंट है उसको रैंक नंबर 1 दिया गया। आप देख सकते हैं 4000 की इन्वेस्टमेंट कोड नंबर 103 में है, 53.33 परसेंटेज इसको रैंक नंबर 1 दिया गया। सिमिलरली बाकियों के रैंक्स भी डिसाइड हुए। ये वाली स्टेटमेंट ने हमको ये बता दिया कि आपकी टोटल इन्वेंट्री cost की इन्वेस्टमेंट कितनी है, उसमें हर एक कोड की इन्वेस्टमेंट कितनी है। अकॉर्डिंगली आपने इन्वेस्टमेंट को बेस बनाकर रैंक्स भी डिसाइड करा और management की पॉलिसी के हिसाब से डिसाइड हो गया कि कैटेगरी ए में कौन जाएगा, बी में कौन जाएगा, सी में कौन जाएगा। लेकिन ये जो पहली वाली स्टेटमेंट है इसमें आपको सिर्फ रैंक्स डिसाइड करने, इसमें आपको इंडिकेशन मिलता है कि ए में कौन, बी में कौन, सी में कौन। सवाल ये उठता है कि एबीसी क्लासिफिकेशन का एक अलग से स्टेटमेंट भी तो होना चाहिए ऑब्वियसली, और वो इस क्वेश्चन के सेकंड पार्ट में पूछा भी गया। ओके, ये सेकंड पार्ट इस तरीके से इसका आंसर जाना चाहिए। जब हमने इसकी स्टेटमेंट बनाई तो उसमें आप देखेंगे कैटेगरी ए, कैटेगरी बी और कैटेगरी सी को कवर किया गया। कैटेगरी ए में रैंक नंबर 1 और रैंक नंबर 2 चला गया। रैंक नंबर 1 में कोड नंबर 103 था, रैंक नंबर 2 में कोड नंबर 101 था। आप इसको कंपेयर कर सकते हैं। ये रैंक नंबर 1 है, कोड नंबर 103, ये रैंक नंबर 2 है, कोड नंबर 101। फिर हमने क्या करा, इनके रेस्पेक्टिव इन्वेस्टमेंट के अमाउंट को पिक किया और उनके परसेंटेज की इंफॉर्मेशन भी हमने लिखी, अकॉर्डिंगली उसका टोटल कर लिया गया। तो कैटेगरी ए में जो दो कोड आए, रैंक नंबर 1 और 2 वाले, उसमें इन्वेस्टमेंट का टोटल था 5250 और परसेंटेज का टोटल था 70%। सिमिलरली कैटेगरी नंबर बी में रैंक नंबर 3 और 4 कवर हुआ, कोड नंबर 106 और 104 कवर हुआ, रेस्पेक्टिव इन्वेस्टमेंट लिखी गई, उनका टोटल किया गया और उस परसेंटेज का टोटल आया 20%। कैटेगरी सी में रैंक नंबर 5 और 6 आया, कोड नंबर 105 और 102 आया, इन्वेस्टमेंट का टोटल 750 और उसका प्रोपोर्शन 10%। तो जैसा स्टैंडर्ड पैरामीटर होता है ना कि कैटेगरी ए में 70% इन्वेस्टमेंट आ गया, कैटेगरी बी में 20% इन्वेस्टमेंट आ गया और कैटेगरी सी में 10% इन्वेस्टमेंट आया। अच्छा, अब एक सवाल ये भी उठेगा कि हमने इसमें क्वांटिटी पर डिस्कशन क्यों नहीं करा। वेल, क्वांटिटी पर डिस्कशन इसलिए नहीं करा क्योंकि क्वेश्चन चाहता नहीं है। क्वेश्चन ने सिर्फ वैल्यू को पैरामीटर माना है। अगर वो क्वांटिटी जैसी भी कोई बात कहते तो हम क्वांटिटी के कॉलम पर भी डिस्कशन करते। जो क्वेश्चन हमने क्लास में किया था उसमें अमाउंट पर भी डिस्कशन हुआ था और क्वांटिटी पर भी, पर यह जो क्वेश्चन रहा ये थोड़ा लिमिटेड फॉर्म में रहा। इसमें खाली अमाउंट को बेस बनाकर कैटेगरी ए, कैटेगरी बी और कैटेगरी सी डिसाइड हुआ। तो 5 नंबर का बड़ा छोटा सा क्वेश्चन था, स्टूडेंट को इसमें ज्यादा टाइम नहीं लगा होगा। अच्छा, आज मैं एक और क्वेश्चन पिक करता हूं और वो है BATCH COSTING से रिलेटेड। तो BATCH COSTING से रिलेटेड रहा क्वेश्चन नंबर 1 का सी पार्ट। ये क्वेश्चन आपके exam में 5 नंबर का था।
इससे पहले कि हम क्वेश्चन पढ़ना शुरू करें, मैं आपको बता दूं, आपको पढ़ते हुए लग सकता है कि ये क्वेश्चन बैच का नहीं MATERIAL COST के चैप्टर से रिलेटेड है। असल में क्या है कि MATERIAL COST के चैप्टर में आप पढ़ते हैं इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी, यानी कितने रॉ मटेरियल का ऑप्टिमम लेवल एक एक ऑर्डर में खरीदना चाहिए। उसी से मिलता जुलता कंसेप्ट बैचेस में भी आता है, जिसको इकोनॉमिक बैच क्वांटिटी कहते हैं, जिसका मतलब है कि एक बैच में ऑप्टिमम लेवल पर कितनी क्वांटिटी प्रोड्यूस करनी चाहिए। जहां ईओक्यू रॉ मटेरियल का कंसेप्ट है, ईबीक्यू इकोनॉमिक बैच क्वांटिटी आपके आउटपुट का कंसेप्ट है, वैसे कंसेप्ट अपने आप में सेम है। आपको पढ़ते हुए लगेगा कि ये तो इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी का क्वेश्चन है। आइए इसको पढ़ना शुरू करते हैं। AUX Limited has annual demand from a single customer for 60,000 COVID-19 vaccines. Okay, तो एक कस्टमर आपका है, वो आपसे पूरे साल में खरीदना चाहता है 60,000 vaccines. Okay, the customer prefers to order in lot of 15,000 vaccines per order. Customer की चॉइस क्या है कि वो आपसे एक एक ऑर्डर में 15,000 वैक्सीन्स खरीदेगा। अगर उसको टोटल चाहिए 60,000 वैक्सीन्स तो साल भर में ऑर्डर हो गए चार। Okay, the production cost of vaccine is rupees 5,000 per vaccine, that's okay. The setup cost per production run of COVID-19 vaccines is rupees 4,800 and carrying cost they say rupees 12 per vaccine per month. Okay, आप देखेंगे कि क्वेश्चन तो एनुअल बेसिस पर अगर है, आप ऊपर देख सकते हैं कि एनुअल बेसिस है, पूरे साल की रिक्वायरमेंट 60,000 वैक्सीन्स है और कैरिंग cost आपको पर मंथ बेसिस पर बताई गई है। इसको ऑफकोर्स हम एनुअल बेसिस पे बाद में कन्वर्ट कर लेंगे। ऐसे क्वेश्चन क्लास में बहुत सारे हुए। हम आपसे दो बातें पूछ रहे हैं। पहली बात, मोस्ट इकोनॉमिकल प्रोडक्शन रन, आप इसको बेसिकली किस नाम से जानते हैं? इकोनॉमिक बैच क्वांटिटी, यानी ऑप्टिमम लेवल पर सोचा जाए तो एक बैच में कितनी क्वांटिटी प्रोड्यूस करनी चाहिए। दूसरी बात, calculate the extra cost that the company incurs due to production of 15,000 vaccines in a batch. लेकिन जो इकोनॉमिक, जो इकोनॉमिक सजेशन है उसको अगर आप नहीं मानते और कस्टमर की रिक्वायरमेंट को फुलफिल करना चाहते, कस्टमर चाहता है कि एक एक बैच में 15,000 वैक्सीन्स बनाई जाएं, तो इससे कंपनी को कितनी एक्स्ट्रा cost स्पेंड करनी पड़ेगी। तो बेसिकली ये क्वेश्चन हमारे पास है। इसका आंसर आप कैसे देंगे? दो छोटी छोटी रिक्वायरमेंट्स हैं। ओके, इसका आंसर मैंने पहले से लिखा हुआ है। जो पहली रिक्वायरमेंट है जिसमें आपको इकोनॉमिक बैच क्वांटिटी पता करना है, उसके लिए कुछ जरूरी बातें आपको पहले से मालूम होनी चाहिए।
जैसे एनुअली आपको 60,000 वैक्सीन्स प्रोड्यूस करनी है, ये पहली इंफॉर्मेशन। क्वेश्चन ये मैसेज दे रहा है कि एक प्रोडक्शन रन का जो सेटअप cost है वो है 4800 और एक वैक्सीन को अगर मुझे एक साल तक स्टोर करना है, कैरी करना है, अगर मुझे ये गिवन है कि वो है रुपीस ट्वेल्व पर वैक्सीन पर मंथ, तो जैसे ही आप उसको 12 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कैरिंग cost ऑफ 144 पर वैक्सीन पर एनम। ओके, अब अगर आपको इकोनॉमिक बैच क्वांटिटी कैलकुलेट करना है तो इसका स्क्वायर रूट वाला फार्मूला आपको ध्यान होगा। मैं इसकी एब्रीविएशंस यूज नहीं कर रहा हूं, मैंने इसको सीधा लिख दिया है। स्क्वायर रूट में क्या आता है, टू मल्टीप्लाइड विद जो आपको पूरे साल में क्वांटिटी प्रोड्यूस करनी है multiplied with setup cost per batch, या फिर क्वेश्चन के हिसाब से setup cost per run whole divided by carrying cost per vaccine per annum. सारी इंफॉर्मेशन आपके पास है। Annually sixty thousand vaccines to be produced, cost per production run 4800, carrying cost per vaccine per annum 144। सारी इंफॉर्मेशन पुट करी, इसका मतलब आपको एक एक बैच में 2000 वैक्सीन्स प्रोड्यूस करनी चाहिए। आपने ऐसे कितने सारे क्वेश्चन करे हैं। क्वेश्चन का सेकंड पार्ट क्या कहता है कि कस्टमर की रिक्वायरमेंट यह है कि एक एक बैच में 2000 वैक्सीन्स नहीं, उन्हें चाहिए 15,000 वैक्सीन्स। तो जब भी आप उस ऑप्टिमम लेवल से इधर या उधर जाओगे तो एक्स्ट्रा cost तो होगी होगी। तो इस क्वेश्चन के आंसर को हम आगे कैसे बढ़ाएंगे मैं आपको बताता हूं। ये मैं अगली स्लाइड पर आ गया। देखिए, पहले आइए इकोनॉमिकल लेवल को समझते हैं। इकोनॉमिकल लेवल क्या है कि आपको एक एक बैच में 2000 वैक्सीन्स बनानी चाहिए। अगर ऐसा ही होता तो इकोनॉमिकल लेवल पर अगर हम एग्रीगेट पता करें किसका, सेटअप cost और कैरिंग cost का, तो वो एग्रीगेट कैसे पता किया जाएगा? पहले सेटअप cost कैलकुलेट होगी। इसे पता करने के लिए आपको नंबर ऑफ सेटअप्स मालूम होने चाहिए। अगर आप एनुअली 60,000 वैक्सीन्स प्रोड्यूस करना चाहते हैं और ऑप्टिमम लेवल पर 2000 वैक्सीन्स एक सेटअप में बननी चाहिए, तो टोटल 30 सेटअप्स होंगे। एक सेटअप की cost 4800, तो आपको टोटल सेटअप cost दिखेगा 1,44,000। और आप जानते हो इकोनॉमिकल लेवल पर जो सेटअप cost होगी वही कैरिंग cost होगी। ये आपको इक्वल मिलता भी है, लेकिन आप पता कैसे करते हैं कि जो एवरेज इन्वेंट्री है, अगर आप एक बैच में 2000 वैक्सीन्स बनाएंगे तो जैसे ही आप उसको 2 से डिवाइड करेंगे तो आपको पता चल जाएगा average inventory in hand, get it multiplied with carrying cost per vaccine per annum, ये भी 1,44,000 आ गया। तो भाई अगर आप इकोनॉमिकल लेवल का ध्यान रखोगे तो सेटअप cost और कैरिंग cost का टोटल होगा रुपीस 2,88,000। लेकिन ऐसा नहीं हुआ।
तो कैसा हुआ मैं बताता हूं, ये मैं अगली स्लाइड पर आ गया। कैसा हुआ कि एक्चुअली में कस्टमर ने कहा, कस्टमर की रिक्वायरमेंट है, इसके लिए हमारे पे जबरदस्ती करी गई, we are forced to produce, मैंने टर्म यूज किया है forced to produce 15,000 vaccines in each order. Accordingly इस एक्चुअल सिचुएशन में जब हम गए तो हमने ये जानने की कोशिश करी कि हमारी सेटअप cost कितनी है और हमारी कैरिंग cost कितनी है। हमने जब इसमें नंबर ऑफ सेटअप्स पता करे, एनुअल 60,000, एक सेटअप में 15,000 वैक्सीन्स, तो 4 सेटअप्स का एस्टेब्लिशमेंट हुआ, और अगर पर सेटअप cost 4,800 है तो टोटल cost हो गया 19,200। फिर जब हम कैरिंग cost पर गए और हमने पता किया एवरेज इन्वेंट्री, तो 15,000 वैक्सीन्स 2 से डिवाइड होंगे तो वो हो जाएगा average inventory, get it multiplied with same amount, carrying cost per vaccine per annum 144, ये बड़ा ह्यूज अमाउंट आ गया 10,80,000। टोटल हमने पता किया 10,99,200। मैं फिर से पिछली स्लाइड पर आता हूं, यहां पर जो ऑप्टिमम लेवल पर cost था वो था 2,88,000, लेकिन कस्टमर की रिक्वायरमेंट को पूरा करने के चक्कर में cost हमारी ज्यादा हो गई। कितनी हमारी एक्स्ट्रा cost है, that is rupees 8,11,200। ये इस क्वेश्चन का आंसर था। और मेरे ख्याल से material cost के चैप्टर में आपने ईओक्यू के ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन करें। आ, अच्छा देखो ऐसा है, अब हम इस वीडियो को यहां रोकते हैं। अब हम एक काम करेंगे, अगला वीडियो जो मैं बनाऊंगा, जो मैं कल बनाऊंगा, उसमें मैं लेबर cost के चैप्टर के बारे में बात करूंगा जो इस बार के exam में पूछा गया। तो आज हमने डिस्कशन किस पे किया, material cost पर और बैच पर। चलिए आज की वीडियो को यहीं रोकते हैं। Good bye, thank you.